अज हम क्या करेंगे जो आपका सेकंड पेपर है पब्लिक फाइनस उसके बारे में स्टड़ी करेंगे कि पब्लिक फाइनस होता क्या है उसका मीनिंग क्या है उसकी डेफिनेशन क्या है आपका जो सेकंड पेपर है उसमें आपके पब्लिक फाइनस में क्या के चीज़ इसमें आपको मिलेगा Meaning and Scope of Public Finance क्या होता है Public Goods and Private Goods अबारे क्या होते है The Principle of Maximum Socializations मिलेगा कि आदिक्तर समाजिक लाव का सिद्दान्थ क्या होता है Concept Classification and Preparation of Budget के बारे में आप इसमें पढ़ेंगे Sarjanic I.K.S.R.O.T.A.V. करार ओपन के बारे में study करेंगे आज जो हम study कर दे हैं इसमें सबसे पहला जो हमारा topic है और भी other topic है उनके बारे में study करेंगे Public Finance आपका second paper है इसमें भी आपके क्या है? 5 ही unit है और इसमें आपके 30 chapters है इसमें इसे कुछ important है जिनको आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है और paper में उनके बारे में बहुत कुछ आएगा तो आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि Public Finance होता क्या है? सबसे पहले देखते हैं इसका meaning It is concerned with the income and expenditure of public authorities It means Public Finance is a study of the nature and principle of state expenditure and state revenue की meaning of Public Finance क्या होता है? इसमें बताया गया है की राजल्स क्या होता है? अर्थसास की वह साका है जिसका सम्मन सार्जनिक प्रदादिकारियों के आई तथा वह के अध्यन से होता है इसमें हम क्या करेंगे? जो हमारे socials जो authorities होती है उसमें हमारे revenue कितने होते हैं, हमारे expenditure कितने होते हैं उन सबके बारे में हम क्या करेंगे? राजल्स में study करेंगे की Public Finance क्या होता है? इसमें की revenue जो होता है प्राप्ती होती है कि एक government जो होती है, government की कितिनी income होती है, कैसे-कैसे उसकी income होती है और government क्या करती है, कैसे-कैसे कोई expenditure करती है, उन सब के बारे में क्या करेंगे, आप इसमें study करेंगे इसने बताया है कि सार्वजनिक प्रदिकारी शब्द से अभी प्राई सरकार के उन सभी विभागों से है जो देश के वीतर कारी कर रहे हैं लोगो पता है कि हमारे यह पर गॉर्णमेंट होती है और गॉर्णमेंट के क्या होता है बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं उसमें क्या जैसे टेक्स डिपार्टमेंट होता है आपका सेल्स डिपार्टमेंट होता है परचेस का अलग होता है तो अलग-अलग टाइप से इ हमारे कुछ प्राइवेट सेक्टर भी होते हैं प्राइवेट सेक्टर वो सेक्टर होते हैं जिसमें क्या होता है जल्दी से गौर्णमेंट का क्या होता है हस्कुषे कम होता है और वो क्या होता है किसी प्राइवेट कंपनी या किसी बड़े बिजनिसमेंट के द्वारा वो से बाक्टर्स चलाए जाते हैं। बाक्टर्स चलाए जाते हैं। बाक्टर्स चलाए जाते हैं। इसलिए जो हमारा पब्लिक फाइनस होता है जो हम स्टडी करते हैं। वो किसकी करते हैं। नेचर एंड प्रिंसिपल ऑफ स्टेट एक्सपर्बिचर एंड स्टेट रिवेन्यू की। अब देखते हैं कि मिनिंग क्या है। इसलिए जो हमारा राजा होता है। उसे क्या करते हैं। अब ऐसी ही जो राजा है। उसकी जंगा क्या होगी है। राजा की जंगा क्या होगी है। सरकार कारी करती है। सरकार देखती है कि हमें जिस राजी में जैसी सरकार होगी। वहां पर उन राजी की सरकार उसके कारी को देखेगी। कि यहां पर मुझे कैसे काम करना है कैसे नहीं करना है किस तरह से कोई काम होगा और कैसे नहीं होगा इस आधियां करते हैं कि राजा का धर कहां से और किस प्रकार लाता है और व्या करता है इसमें क्या करेंगे कि राजा जो है अपना धन कहां से लाता है तो ऐसे ही क्या होता ह है हमारी अब government आ गए उस राजा की जगा तो हम देखते हैं कि government जो हटी है अपनी income कहा कहा से gain करती है और कैसे कैसे उसके expenditure करती है उस सब के बारे में हम क्या करेंगे है फब्लिक expenditure में study करेंगें Дिब्या की ओप कि पब्लिक फाइनस क्या होता है पब्लिक फाइनस को जो है हम हिंदी में कहते हैं पब्लिक मतलब सारजनिक विद के नाम से भी इसको हम जानते हैं क्या कि सारजनिक विद सारजनिक विद मतलब जाता है जनता का धन एक तरीके से जिसे हम कह सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं पब कि जनता का जो प्रतिमिधित करती है जो उन्हें प्रजेंट करती है उन सब चीजों के बारे में study करते हैं करने वाली संसाओं जैसे कि कौन सी होगी राज्ये या राज्ये सरकार हो सकती है ठीक है विद्य व्यवस्ताओं का ध्यन करते हैं कि government जो है state government होती है हमारी local government होती है ठीक है central government होती है वो कितना income clean कर रही है वो कितना expenditure कर रही है उन सब के बारे में जो हम study करते हैं वो क्या करते हैं public finance में करते हैं तो public finance को अगर हम simple word में देखें तो public finance के अंदर हम क्या करते हैं जो सरकार होती है उसका जो वित होता है उसमें उसके income कितनी है उसके expenditure कितनी है वो कहां से अपने कौन-कौन से source लगा के income को gain कर रहा है और किस किस चीजों के ऊपर क्या कर रहा है expenditure कर रहा है उन सब के बारे में क्या करती है study की जाती है तो public finance क्या है यह आपके लिए वैसे भी एक new है क्योंकि अपने थोड़ा सा जो है first year में यह national income गयारा तो पढ़ी भी है पर यह बिल्कुल नहीं बढ़ा और यह आप लोगों के जो competitions जो होते हैं उसमें भी public finance से बहुत जादे question पूछी जाते हैं यदि कोई आप railway की तहारी कर रहे हो किसी भी चीज की कर रहे हो तो public finance का कुछ पार टेक्स कैसे होता है इन सब के बारे में क्या करोगे आप public finance में study करोगे तो राजासु को हम यही कह सकते हैं कि राजासु क्या है एक तरीकी से public finance deals with the income and expenditure of public authorities and with the manner in which the one is addressed to the other कि यह क्या होता है income and expenditure की एक क्या होती है और इसमें यह देखा जाता है कि यह क्या होता है एक दूसर इस साथ क्या होता है adjust कैसे करता है कैसे क्या करता है concert with the income and expenditure of public authorities करता है इसा मतलब हो गया कि public violence क्या करता है study करता है और इसमें क्या होता है इसके nature इसकी प्रकरती कैसी होती है इसकी सिद्धांद कैसे होते है इसके बारे में आप क्या करेंगे study करेंगे कि कौन से expenditure है कौन से income में हमारी expenditure जो हमने कहां कहां कैसे कैसे खर्चा करना है किसके चीज़ पर कितना कितना पैसे लगाना है source of income कैसे होंगी कि हम अपनी income को कैसे बढ़ा सकते हैं हमारी income में किस जगा से हमें कितनी ज्यादर से ज्यादर maximum income हो सकती है हम अपना budget कैसे prepare कर सकते हैं तो इस सब की चीज़ों के बारे में study case में करेंगे आप public finance में public finance बहुत important है आपके exam के point of view से भी और जैसे कि आप अगर किसी government job की त्यारी करने हैं उसके लिए भी इसे ध्यान से परना thank you